प्रणाम। बाबू रघुवीर नारायण जी के लिखल बटोहिया गीत के ऊपर भोजपुरी सम्मेलन पत्रिका सितंबर 1985 के अंक में महेश्वराचार्य जी एगो लेख लिखले रहनी। ओकर शीर्षक रहे बटोहिया गीत एगो विश्लेषण। आई वहाँ के विश्लेषण सुनल जाओ। ई बात सबका मालूम बा कि छपरा निवासी स्वर्गीय श्री रघुवीर नारायण जी अंग्रेजी के एगो नीमन कवि रहलन। तवनो पर अपना मातृभाषा भोजपुरी से ऐसन ममता रहे कि ओकरा बचकानी दुआ टुन टनवाटुन में अंग्रेजी के एगो निमनाहे कविता के बांध देलन। उ एगो प्रेमी वैष्णव भक्तो रहलन। सखी संप्रदाय के दीवाना भक्त श्री रूपकला जी के परम शिष्य रहलन। देश प्रेमी भा राष्ट्र प्रेमी तो वो ऐसन रहलन कि बटोहिया ऐसन मशहूर गौरव गीत भोजपुरी में लिख गईलन, जेकरा ऐसन बरियार राष्ट्रगीत आज ले ना लिखाइल। बटोहिया के व्यापक आयाम का आगा वंदे मातरम व जन गण मन के आयाम सवेत बुझाला। भारत में जे कुछ खूबी रहल बा ओकरे संक्षेप गौरवगान है बटोहिया। हिंदी कविता वह देश कौन सा है में जतना ले मुख्य सवाल उठावल गइल बा ओकर सही सही जवाब बटोहिया में दिहल गइल बा। मदर इंडिया के जैसन कर्कश जवाब फादर इंडिया रहे, ओइसने बटोहिया कुछ विश्व के जवाब है। जब जब आगा सवाल उठी कि भारत का है, तब तब श्री रघुवीर नारायण जी के एकमात्र बटोहिया पेश कर दिहल जाई। बटोहिया के एगो ई सरस सुकोमल गीत गीतांजलि ऐसन अपने आप में एगो जगत पूज्य काव्य है, जवन कौनो किस्म के नोबेल प्राइज के अपेक्षा नहीं राखत। भारत के किस्म किस्म के खूबी सौंसे दुनिया में पाट गल रहे। एहसे दूर दराज के लोग समय समय पर एहिजा बराबरे आवत रहे। आवे वाला लोग में नादिर शाह, चंगेज खां ऐसन लुटेरो रहलन, सिकंदर ऐसन विजेतो रहलन, कोलंबस, वास्को डिगामा ऐसन तिजारतियो रहलन, फहियान येन संग ऐसन दर्शनाभिलाषियो रहलन। बटोहिया गीत वही दूर दराज के बटोहियन का और इशारा कर रहल बा बा संबोधित कर रहल बा। अंदाजन संभवतः ये गीत 1912 ईस्वी में लिखा गेल रहे। बादशाह पंचम जॉर्ज का अवाई 1914 ईस्वी में भइल रहे। यही गीत के माध्यम से थोड़े समय में भारत के सब विशेषता बटोही विशिष्ट का आगा राखल जा सकत रहे। पहल के पाती में भारत के शान शौकत शुरू हो जाता, संगे संगे कवि आ कविता के गरिमा झलके लागता। सत्य आ विश्व के सुंदर में घुला मिला के सौंदर्योपासक कवि लिखत बा। सुंदर सुभूमि भैया भारत के देशवा से मोरे प्राण बसे हिम खोह रे बटोहिया, एक द्वार घेरे रामा हिम कोतवलवा से, तीन द्वारे सिंधु गहरावे रे बटोहिया।
मनमोहनी प्रकृति की जो गोद में बसा है, वह सौभाग्यशाली देश के कीमत लगावे के केकरा में बहुसाव बा। भारत के अलावे दोसर कौन ऐसन देश बा जेकरा चारों ओर विकट परकोटा आ विशाल खाई बनावल गईल बा। देश के सुरक्षा के ऐसन बरियार प्रबंध दुनिया में कतही नहीं खिलौकत। भारत के उत्तर में हिमालय रूपी पहरेदार हरदम खड़ा बा, जागल बा। तीन ओर समुंदर लहरा रहल बा, गहरा रहल बा, अपना भीषण आवाज से डरवा रहल बा। एह खाई या परकोटा के आर्थिक मूल्य ई बा कि हिमालय के नाम नगराज पर गइल बा। मतलब हिमालय मन माने का मुक्ता के खान ह। उन्हें समुंदर के नाम रत्नाकरे ह। बेशकीमती मोती मूंगा सब समुंदरे से पावल जाला। धार्मिक आध्यात्मिक मूल्य हिमालय के ऐसन रहल बा कि बड़ बड़ योगेश्वर ओकरे खोह में सिद्ध लाभ कैले बाड़े। हिमखो तप भूमि ह, सिद्ध भूमि ह, साधना के जगह ह। शांति या मुक्ति लाभ हिमखोहे में होला। यह कारण बा कि कवि अपना मन के बरबस ओ स्वर्गाश्रम के खोह में बसा देता। यही खोह में पूर्व जन्म के संस्कार से खिंचा के श्यामाचरण लाली पहुंच गईले आ अपना छूटल साधना के पूरा कैले। कहल जाला जे गइल बदरी फेनु न आइल ओदरी। भारत ऐसन देश में जन्मला के तुलसीदासों के बुझाइल रहे, भली भारत भूमि भलो कुल जन्म। यही से कवि बारंबार आग्रह करता, निहोरा करता, जाहू जाहू भैया रे बटोही हिंद देखी आओ, जहवा कहूँ के कोयल बोले रे बटोहिया, पवन सुगंध मंद अगर चनन वासे, कामिनी विरह राग गावे रे बटोहिया। भारत के चहर दीवारी आध्यात्मिक महत्व बता के दार्शनिक भक्त कवि पंच तत्व के खूबी बता रहल बा। भारत के परिवेश में गगन आ समीर के मूल्यांकन पहले आवत बा। आकाश के तन्मात्र ह शब्द, भारत के विशेषता के शब्द आ कोयली या कामनी के विरह राग। यही से अंदाज अनुमान कैल बा कि वियोगी होगा पहला कवि, आह से निकला होगा गान। भा और sweetest songs are those that tell of saddest thoughts. कोयली दोसर देश में बोलत हुई हैं, अभी रहनी दूसरों देश में भइल हुई हैं। बाकिर भारत की खूबी ई बा कि एहिजा कोयली आम के डाढ़ी पर शोभा पावेले या साचो के विरहनी सती होली, जवन दूसरा देश खातिर मुहाल बा। यह कारण बा कि भारत के विरह स्थायी होला। कोयले एकर उद्दीपन भइल, संचारी भइल, उरक श्वास सम त्रिविध समीरा।
भारत में हवा के तीन गो गुण बतावल गइल बा शीतल, मंद, सुगंध, समीरा। चनन सुगंध के संगे शीतलतो के बतावेला। बाकी रगर ऐसन चीज ह कि अनल प्रगट चंदन ते होई। भारत के हवा के खूबी में कवनो कवि कह रहल बा चलयाचल सेवत वायु जहाँ जिनसे सब लोग चिरायु यहाँ। इहवा के दखिन्हा हवा जवन चार बजे भोर में बहेला बड़ा निरोग कहाला। गुप्त जी के विरहणी उर्मिला के दखिन्हा हवा के बड़हन सहारा बा। प्रिय की श्वास सुरभि आती है दक्षिण से अनबोली। प्रकृति के सुकुमार कवि अब भारत के वन्य वैभव अपार सौंदर्य का ओर मुड़त बा। विपिन अगम घन सघन बगन बिच चंपक कुसुम रंग देव रे बटोहिया। द्रुम बट पीपल कदम निम्ब आम वृक्ष केतकी गुलाब फूले फूले रे बटोहिया। भारत के गौरव में ओकर गहन सघन जंगलो रहल बा। जंगल भारत के एगो अलगे राज्य ह। ई राज्य राम के मिलल रहे पिता दिन मोही कानन राजू। ई राज आज खत्म हो गइल। भारत के एगो संपत्ति जंगले रहल ह। लकड़ी के बरियार व्यापार भारत में रहल ह। विविध प्रकार के लकड़ी आ लकड़ी से विविध प्रकार के सामान तैयार होत रहल ह। भारत के जंगल खंड में लागे विटप मनोहर नाना विटप केहू रोपत ना रहे, अपने आप जम जात रहे। द्रुम बट पीपल इहो अपने आप जम जात रहे। लगावल जात रहल ह कदम्ब निम्ब आम वृक्ष। प्रतिभा के धनी कवि सावधानी पूर्वक पेड़ खंड में वर्गीकरण करत बा विटप, द्रुम आ वृक्ष। यही वनस्पति विभाग से आयुर्वेद विभाग निकलल बा। भारत अपना वनस्पति विभाग पर नाज रखत आइल। संजीवनी बूटी भारत में पावल जाला द्रोणगिर पर। यही वनस्पति में पुष्प वाटिकों के स्थान बा। पुष्पन में शानियल फूल है चंपा आ ओकर कुसुमी रंगो शानियले ह। डर के मारे भंवरा एह फूल पे ना बैठस। केतकी के महिमा ऐसन बा कि कहावत कहल जाला कि जौ जौ फूलन केतकी तौ तौ विलम्ब करील। इंद्रधनुषी रंग के सब रंग भारते में तैयार होला। एह प्रकार से खाली जंगली साज बाज में अपूर्व सौंदर्य के भंडार बा आ जिए के भंडार बा, औषधि के भंडार बा। कोयलिए के मान खाली भारत में नहीं खे, संगे औरो चिड़िया चुरंग बा। कवि बतावत बा तोता तोती बोले राम बोले भेंग रजवा से पपीहा के पीपी जिया साले रे बटोहिया। सुंदर सुभूमि भैया भारत के देसवा से मोरे प्राण बसे गंगाधार रे बटोहिया। जतने नाच के विषय भारत खातिर ओकर बोटैनिकल भाग बा, उतने नाच के विषय ओकर खातिर जियोलॉजी भाग बा। एह जीव विज्ञान में खग के स्थान सर्वोपरि रहल बा। भारत के कालजयी ग्रंथन से पता चलता कि पक्षी समाज के बहुत बड़हन योगदान रहल बा। साहित्य प्रणयन में, संदेशा भेजे में, लड़ाई भिड़ाई में, प्रेम व्यापार में या उपासना में। वाहनों के काम पक्षी से लिहल गइल बा।
मानव से बढ़ के चतुर पंडित भक्त वीर मृदुभाषी अनुकरणशील भारत के पक्षी सिद्ध हो चुकल बाड़े। हंस, चातक आ चकोर के विशेषता त आपन जगह पे बा। भारत के कागो के स्थान बहुत ऊंच बा आ मीठ बोली खातिर कोयली के अलावा तोता, तूती, भेंग, राजा पपीहो कम नहीं खान। कवि के साधक मन सबसे पहले हिमखोह में अटकल रहत बा। ओहिजा से निकल के फिर गंगा के धार में बस जात बा, काहे कि गंगा के धारो हिमखोह से निकलल बा। ई गंगा जैसन सब नदी बाड़ी ओइसने नइखी, इनका नाम देवश्री है। कृष्ण गीता में बतावत बाड़े स्रोत सास्म में जाह्नवी। अंगद नदी पुनि गंगा कह के अचरज प्रकट करत बाड़े। वैज्ञानिक परीक्षणों से गंगा जल सर्वोपरि सिद्ध हो चुकल बा। इहे कारण बा कि वीर सिकंदर ऐसन बटोही जब भारत विजय खातिर आवे लगलन त उनकर गुरु हिंदुस्तान से गंगा जल के मांग कैलन। एह पावन देव पगा से संबद्ध कुछ औरियो नदी नद भारत में बाड़े सन, जवना के स्तुति कवि एह प्रकार से करत बा। गंगा रे जमुनवा के जगमग पनिया से सरजू झमके लहरावे रे बटोहिया, ब्रह्मपुत्र पंचनद गहरत निस दिन सोनभद्र मीठे स्वर गावे रे बटोहिया। गंगा जमुनवा के जगमग पानी, मिला जुलल जल, उजला काला रंग, सीतासित सरिता के संगम तीर्थराज प्रयाग में। कवि के हृदय में एक और मत रहल बा इस संगम के जगमग पानी आ दूसरा और मत रहल बा सरयू के झमकल। जैसे भारत में एक और तीन गो महानदी बाड़ी, वैसे दूसरा और तीन गो नदी बाड़ी ब्रह्मपुत्र, पंचनद, सोनभद्र। ए नदी या नद के कलकल छल छल बरबस सबके मन मोहित करे वाला बा। अनादिकाल से ये सब नदी नद भारत के सींच रहल बा, उपजाऊ बना रहल बा। एकरा अपार सौंदर्य आ दानशीलता से असंख्य जन जियत आ रहल बाड़े। बाकी भारत में अतने नदी आ नद नइखे। एकरा बादो कवि लिखत बा, अपर अनेक नदी गुमड़ घुमड़ नाचे, जुगन के जदुआ जगावे रे बटोहिया, आगरा प्रयाग काशी दिल्ली कलकत्तवा से मोरे प्राण बस सरजू तीर रे बटोहिया। डॉक्टर जीतराम पाठक नदियन के उतदाही बिटिया कह के छोड़ देले बाड़न। बाकी श्री रघुवीर नारायण जी नदियन के झमकल आ उमड़ घुमड़ के नाचल आ मीठ स्वर से ओकर गावलो देखत बाड़े आ सुन रहल बाड़न। भारत के नदियन के देख के युग युग के भूलल बिसरल घटना आ बात याद हो आवत बा। भारत के पुरान इतिहास सामने आ जात बा। कवना नदी के किनार पर कवन घटना भइल बा, इ सहजे में उभर जात बा। गंगा से अनेक ऋषि मुनियन के कहानी प्रकट हो रहल बा। यमुना कृष्ण लीला बतावत बाड़ी, सरयू से राम के बाल लीला याद हो जाता, ब्रह्मपुत्र से नरकासुर के अदम्य उत्साह के पता चलत बा, तमसा से वाल्मीकि के पहिलका श्लोक के ध्यान हो जात बा। असही सब सरितन के कवनो न कवनो महान तथ्य के उद्घाटन हो जात बा। मतलब भारत के भौगोलिक परिवेश इतिहास से जुड़ल बा।
यमुना के किनार पर पुराण काल के कृष्ण के प्रेम लीला भइल बा। ओकरा बाद एही स्थान पर प्रेम के प्रतीक ताजो महल खड़ा बा। आगरा के ताजमहल देखे खातिर आजुओ हजारों विदेशी बटोही लोग आवत बा। आगरा के प्रेम प्रतीक के बाद मशहूर किलो बा जवना के ऊपरे ऊपर अमर सिंह अपना घोड़ा के फना देले रहलन। ऐतिहासिक शहर आगरा के बाद धार्मिक शहर प्रयाग आ काशी के नाम कवि लिखत बा। प्रयाग अतना प्राचीन ह कि ओइजा के अक्षय वट के प्रलयो में नाश ना होखे। भेनु काशी त तीनों लोक से अलग शंकर के त्रिशूल पर बसल बा। काशी के कबहू गंगा ना छोड़स। आर्थिक संदर्भ में दिल्ली या कलकत्ता दोनों आप अपनी के बढ़हन महत्व से भरल पूरल शहर बा। दिल्ली ढेर दिन से राजधानी बा आ कलकत्ता के मुकाबला में भारत के कोनो दोसर शहर नहीं खे। यही पांचों शहर पर भारत के घमंड बा। बाकी कवि के घमंड बा अयोध्या पर, जवना के चर्चा परोक्ष रूप से वो लिख लिख के कह रहल बा कि मोरे प्राण बसे सरयू तीर रे बटोहिया। सरयू तीर पर बसल अयोध्या मर्यादा पुरुषोत्तम राम के राजधानी है, कवि के गुरुधाम है। फेनु कवि भारत के गौरव में कुछ आर्य ग्रंथन के उल्लेख ए प्रकार से करत बा। जाओ जाओ भैया रे बटोही हिंद देखी आओ, जहाँ ऋषि चारों वेद गावे रे बटोहिया। सीता के विमल जस राम जस कृष्ण जस, मोरे बाप दादा के कहानी रे बटोहिया। भारत नाज राखेला वेद पर, रामायण पर, भागवत पर, महाभारत पर आ उत्तर रामचरित पर। वेद के विस्तार श्रुति स्मृति निरुक्त उपनिषद ब्राह्मण ग्रंथ शास्त्र पुराण आ उपपुराण। रामायण के विस्तार अनेक रामायण, यहाँ तक कि रामायण शतकोट अपारा। महाभारत माने भारत के प्राचीन इतिहास। भागवत के नाम में देवी भागवतो बा। यद्यपि कालिदास के अनेक मशहूर ग्रंथ बा, ओहमे शकुंतला आ मेघदूत के कवनो जोड़ नहीं है। बाकी भवभूति के उत्तर रामचरित में प्रकृति रो रहल बिया आ ओही रुलाई में सीता के विमल यश निखर रहल बा। दुखिया सीता के विमल यश जवन राम आ कृष्ण के यश से अधिका मार्मिक बा। सीता के प्रति कवि के विशेष सहानुभूति बा। यह सहानुभूति के तह में आध्यात्मिक रहस्य बा जौना साधना के विषय भइला से गोपनीय राखल बा। आर्य ग्रंथन के बाद ग्रंथकारन की कवि याद कर रहल बा। व्यास वाल्मीकि ऋषि गौतम कपिल देव, सुतल अमर के जगावे रे बटोहिया। रामानुज रामानंद न्यारे प्यारे रूप कला, ब्रह्मा सुख वन के भंवर रे बटोहिया।
कवि के निगाह में सूतल अमर मतलब देवता लोग के जगावे वाला बाड़े व्यास, वाल्मीकि, गौतम आ कपिल। व्यास मतलब वेद पुराण विधाता व्यास आ भगवान के चौबीस अवतार में एगो अवतार। आदि कवि वाल्मीकि जेकरा से राम साहित्य के विस्तार भइल बा। गौतम ऋषि अनेक ग्रंथन के रचयिता, सप्त ऋषि में मुख्य हनुमान महावीर के नाना। कपिलदेव भगवान के अवतार सांख्य शास्त्र जिन्हें प्रकट बखाना। फेनु ब्रह्म सुख के वन में गुंजार करे वाला भंवरा भारत में भइल बाड़न रामानुज, रामानंद, रूपकला जी। ये तीनों वैष्णव संत हवे। बाकी रूपकला जी के उपासना मधुर भाव के रहल ह, ऐसे वो न्यारी प्यारी बाड़न। कवि के गुरु के रूप में वो रहल बाड़न, ऐसे उनका प्रति अगाध श्रद्धा भक्ति कवि के हृदय में बा। ई भैलन ससगुण उपासना के संत। बाकी भारत में दोनों धारा प्रवाहित भइल बा। एह से निर्गुणोपासना के संतन के सूची कवि एह किस्म से प्रस्तुत करत बा। नानक कबीर गौर शंकर श्री राम कृष्ण अलख के गतिया बतावे रे बटोहिया, विद्यापति कालिदास सूर जय देव कवि तुलसी के सरल कहानी रे बटोहिया। भारत में अनेक धर्म अमत चलाए वाला संत भइल बाड़न। सिख धर्म के प्रवर्तक नानक, कबीर पंथ के प्रवर्तक कबीर, बंगाल के संत गौरांग महाप्रभु, सनातन धर्म के प्रवर्तक शंकराचार्य, परम शाक्त श्री रामकृष्ण परमहंस, जेकर एके शिष्य विवेकानंद सौसे अमेरिका के शिष्य बना देलन। भारत के श्रेष्ठ कवियन में नाम आवत बा कालिदास, जयदेव, विद्यापति, सूर आ तुलसी के। तुलसीदास के लोकप्रियता ढेर मिलल काहे कि उनकरा कहानी व रचना में सरलता बा। वो सरलता ऐसन बा कि ओकर व्याख्या जबले दुनिया रही तबले होत रही। अब भारत के उपजाऊ भूमि देखी और भूमि के वीरन के देखी। जाओ जाओ भैया रे बटोही हिम्मत देखी आओ, जहां सुख झूले धान खेत रे बटोहिया। बुद्ध देव पृथ विक्रमार्जुन शिवाजी के, फिर फिर ही ये सुध आवे रे बटोहिया। पृथु ऐसन वीर भारत में भइले जे पृथ्वी के उद्धार कैले। विक्रमार्जुन के प्रताप आ वीरता संसार में विदित बा। शिवाजी भारत के शेर रहलन जे बधनवा से अफजल खां के फाड़ देलन। बुद्ध देव अहिंसा के तलवार उठा के भारत के बाहरों के देशन के जीत लेलन। भगवान के दस अवतार में बुद्ध देव की गिनती बा। ए भारत भूमि पर एक से एक माई के लाल आ चुकलन। एक कृषि प्रधान देश है। एकरा के सोना के चिरई कहल जाला। धान के खेती आ खेत बधार के सौंदर्य देखही लायक होला। जैसे बुझाला कि सुख के झूला पर धान के खेत झूल रहल बा। इ झूला पर केना बिका जाई। आखिर में कवि अकेला राष्ट्रीय गीत के उपसंहार लिख रहल बा।
अपर प्रदेश देश सुभग सुधर बेस, मोरे हिंद जग के निचोड़ रे बटोहिया, सुंदर सुभूमि भैया भारत के भूमि जेही, जन रघुवीर सिर नावे रे बटोहिया। संसार के दोसरों देशन में खूबी बा, सुंदरता बा, वेशभूषा बा, बाकी संसार में जितना ले खूबी बा आ सुंदरता बा ओकर निचोड़ अकेले भारत में बा। संसार के दोसरों देशन में खूबी बा, सुंदरता बा, वेशभूषा बा, बाकी संसार में जितना ले खूबी बा आ सुंदरता बा ओकर निचोड़ अकेले भारत में बा। जैसे सौंसे दुनिया के सारांश भारत में बा। ऐसा श्रेष्ठ भारत भूमि के कवि रघुवीर नारायण जी श्रद्धा से सिर नवा के प्रणाम करत बाड़न। हद बा कवि के देशभक्ति। एमे दू मत नइखे कि बटोहिया ऐसन बड़ आयाम में राष्ट्रगति दोसर नइखे लिखाइल। अतना छोटहन गीत में भारत के सब प्रकार के खूबी सजा दिहल गइल बा। ई एके गीत बा एगो महान ई एके गीत एगो महान काव्य कहल जा सकेला। यह गीत के माध्यम से रघुवीर नारायण जी के बहुत लोकप्रियता मिलल आ आगे औरियो मिली। यह गीत के माध्यम से रघुवीर नारायण जी के बहुत लोकप्रियता मिलल, आगे औरो मिली। जबले भोजपुरी भाषा बनल रही तबले श्री रघुवीर नारायण जी के बटोहिया भारत के नाज अताज बन के रही। बटोहिया कालजयी साहित्य, शाश्वत साहित्य, आर्ष कविता कहल जाई। रचनाकारो हृदय से बढ़न भक्त आ संत रहलन। वो महान तपस्वी आ ऋषि रहलन। ई बात बटोहिया के एक एक पंक्ति बता रहल बाड़ी सन।